पीकॉक मेहंदी की डिज़ाइन का इतना इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है कि कई बार ये फील होता है कि पीकॉक के बगैर बनाई गई मेहंदी की डिज़ाइन आधी अधूरी सी लगती है। वो इतना वर्सेटाइल एलिमेंट है कि सिंपल मेहंदी की डिज़ाइन हो या थीम बेस्ड डिज़ाइनर मेहंदी की डिज़ाइन हो, कहीं पर भी ये फिट हो जाता है। मेहंदी की डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत लगती है अगर आप पीकॉक एलिमेंट को परफेक्शन के साथ बनाते हो। लेकिन परफेक्शन के साथ पीकॉक को बनाने के लिए उसकी राइट टेक्निक को सीखना बहुत ज़रूरी है। कई बार मैंने देखा है कि कुछ आर्टिस्ट एडवांस लेवल के पीकॉक बना तो देते हैं, लेकिन वो राइट टेक्निक के साथ नहीं बनाया गया हुआ पीकॉक का एलिमेंट डिज़ाइन को थोड़ा सा डल कर देता है। जी हाँ, ये जो हमने हमारा कोर्स डिज़ाइन किया है पीकॉक को बेस रख के, सेंटर रख के, जहाँ पर हम हर तरह के पीकॉक सीखने जा रहे हैं। बॉर्डर एलिमेंट से लेके theme based designer peacock, simple छोटा सा पीकॉक, पेस्टली पीकॉक या तो फिर इंट्रिकेट डिज़ाइनर पीकॉक, हर तरह के पीकॉक इस क्लास के दौरान मैं सिखाने वाली हूँ। सिर्फ हम पीकॉक ही नहीं सीखेंगे, पीकॉक बनाते वक्त हम बहुत सारे different different art based technique को भी सीखेंगे। जैसे कि हम पिछवाई स्टाइल का पीकॉक बनाते हैं तो लोटस, जी हाँ, लोटस को जो बनाने की टेक्निक है वो भी हम सीखेंगे। अगर हम थ्री डायमेंशनल पीकॉक बनाते हैं तो शेडिंग की टेक्निक भी हम सीखेंगे। कलमकारी पीकॉक बन रहा है तो कलमकारी आर्ट का भी अपना एक बेस टेक्निक है, तो वो भी सीखना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके वो पीकॉक कलमकारी का परफेक्ट पीकॉक लगेगा। तो ये सारी चीज़ें हम सांची का पीकॉक भी हम सीखने वाले हैं, सांची आर्ट वाला। तो सांची आर्ट की जो टेक्निक है वो हम पीकॉक में सीखेंगे, तो वही टेक्निक अगर आपको सांची आर्ट से रिलेटेड कोई और एलिमेंट बनाना है तो वहाँ पर भी काम आएगी। तो इसीलिए कोर्स हमने डिज़ाइन किया है पीकॉक को सेंटर थीम रख के, लेकिन हम वो सारी advance technique को सीखने जा रहे हैं जो आपको कुछ और डिज़ाइन बनानी हो एडवांस लेवल की, वहाँ पर भी इस्तेमाल आप कर सकते हो। जैसे कि अगर हमने आपको शेडिंग सिखा दिया तो आप उसको पोर्ट्रेट मेहंदी भी, उसको आप थ्री डायमेंशनल फ्लावर में भी यूज़ कर सकते हो। तो इसीलिए ये क्लास बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो जाता है हर एक आर्टिस्ट के लिए। अगर आप बिगिनर आर्टिस्ट हो तो आपको पीकॉक की टेक्निक तो सीखने मिलेगी ही मिलेगी, साथ में इतनी सारी advance technique भी आपको इसी क्लास में सीखने को मिल जाएगी। कंसर्न है ना आपको कि सिर्फ पीकॉक ही सीखेंगे, डिज़ाइन में उसका इस्तेमाल कैसे करेंगे? चलिए हम लेआउट और स्ट्रक्चर का भी उसमें क्लास डाल देंगे ताकि पीकॉक को फुल फ्लेज मेहंदी में किस तरह से यूज़ करना है वो भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। तो ये सब कुछ सीखने के लिए आपको क्लास ज्वाइन करना पड़ेगा। अब सवाल ये उठेगा कि ये क्लास किसके लिए है? बिगिनर आर्टिस्ट के लिए तो ये क्लास है ही है, लेकिन सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट है कि आपका जो बेसिक फाउंडेशन है वो क्लियर होना चाहिए ताकि आपको रिजल्ट परफेक्ट मिले। एडवांस आर्टिस्ट भी अगर ये सब टेक्निक सीखना चाहते हैं तो ये क्लास भी उनके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो अब राह किसकी है क्लास को ज्वाइन करने की, तो ज्वाइन कीजिए। मैं आपको मिलती हूँ क्लास में जहाँ पर हम ये सब कुछ सीखने वाले हैं। मिलते हैं क्लास में।